नमस्कार मित्रों, क्रांति समर्पण ट्रस्ट प्रस्तुत निरामय स्वास्थ्य का प्राकृतिक राजमार्ग, यह ऑडियो बुक भाग दो उप उपविभाग एक ए में आपका स्वागत है। आज का बहुत महत्वपूर्ण विषय है योग प्राणायाम का सत्य। यह हम प्राण श्वसन नियंत्रण यह भाग में समझ रहे हैं। मित्रों, सत्य बहुत सरल होता है, ज्यादा कुछ करने की जरूरत नहीं होती। सिर्फ सत्य गहराई से समझकर उसके ऊपर सहज रूप से काम करना बहुत आसान है। मानव देह का प्रथम स्तंभ मतलब पिलर श्वसन है। यह एक प्रयास रहित सहज प्रक्रिया है। हमारे प्राचीन प्राचीन ऋषि यह एक महान वैज्ञानिक थे। इसमें से प्रथम है पतंजलि मुनि। उन्होंने अष्टांग योग का निर्माण करके मानव जाति पर बड़ा उपकार किया है। वह वह अष्टांग योग है यम, नियम, आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार, धारणा, ध्यान और समाधि। इसमें भी और हिमालयन महायोगी स्वामी राम, उन्होंने साइंस को चैलेंज देकर अमेरिकन वैज्ञानिकों के साथ साथ अद्भुत श्वसन के विज्ञान के चमत्कार को सिद्ध किया है। उन्होंने हिमालयन इंस्टीट्यूट की स्थापना, वह विज्ञान और योगिक परंपरा प्रकृति के सत्य और ईश्वरी के सत्य के आधार पर ही हम काम कर रहे हैं। योग से भारतवर्ष में प्रचार करना और लोगों में लोगों में जागरूकता जा, जागरूकता करने का काम रामदेव बाबा ने किया है। बस अफसोस इसी बात का है, योग, प्राणायाम, प्राकृतिक भोजन और योगिक लाइफस्टाइल से ही कभी मानव को डॉक्टर, दवाइयाँ या चूर्ण इसकी बिल्कुल जरूरत नहीं है। हमारे अंदर ही जीवनी शक्ति नाम की धन्वंतरी देवी मौजूद है। बस इसका नग्न सत्य लोगों को लोगों के सामने रखना है। यह जो भी यह सत्य पे चलेगा, हर मानव रामदेव बाबा बन सकता है। और रामदेव बाबा सिर्फ योग प्राणायाम से नहीं बने हैं, उन्होंने 25 साल तक पक्व आहार मतलब आग के ऊपर पचा, पकाया भोजन नहीं खाया है। इसी के कारण रामदेव बाबा रामदेव बाबा बने हैं।
योग प्राणायाम यह मानव के जीवन में 20 परसेंट फायदा करता है। मुख्य आयाम है शरीर, जो मुख्य आयाम है आहार, जो शास्त्रीय दृष्टिकोण से मानव देह को 80 परसेंट अल्कलाइन फ़ूड मतलब ईश्वरीय भोजन, परमात्मा ने जैसा बनाया वैसा खाना, उसके ऊपर कोई संस्कार नहीं करना, मानव का मूल ईंधन है फलम पत्रम तोयम, फल, सब्ज़ियाँ और कंदमूल और पानी। और सिर्फ़ 20 परसेंट एसिडिक फ़ूड मतलब मानवीय भोजन, पक्व आहार, यह सबसे बड़ा आयाम है। यह आयाम से, यह आयाम 60 परसेंट काम करता है और बाकी 20 परसेंट में निद्रा, भय और मैथुन इसका सहयोग है। जो शरीर पाँच तत्वों से बना है, आकाश, वायु, अग्नि, जल और पृथ्वी, यह तत्व असंतुलित होने के कारण तीन विकार पैदा होते हैं, वह है वात, पित्त, कफ। यह असंतुलित होने से बीमारी आती है। तो हमें करना क्या है? हमें बीमारी से, यह तीन विकारों से नहीं लड़ना है, सिर्फ़ हमारे पाँच तत्व संतुलित करने हैं, इसके कारण के ऊपर काम करना है। जैसे ही कारण दूर होगा, अपने आप आपके दुख और बीमारियाँ ठीक होगी। यह एक सत्य का मार्ग है और सत्य का व्यापार हो नहीं सकता। यह काम अपनी संस्था क्रांति समर्पण ट्रस्ट कर रही है। इसलिए मेरा मानना है, यह मेरा मत है, रामदेव बाबा ने बहुत अच्छा काम किया, मगर योग प्राणायाम और दवाइयाँ यह व्यापार के कारण वह पूर्ण सत्य समाज के सामने रख नहीं पाए। यह मेरा वैयक्तिक मत है, मैं कोई टीका करने के पक्ष में नहीं हूं। मेरा इतना ही बोलना था। रामदेव बाबा रामदेव बाबा बनने का जो मूल कारण है, उन्होंने जो 80 परसेंट अल्कलाइन फ़ूड लिया है कुछ सालों तक, उसका सत्य उन्होंने दुनिया को नहीं बताया है। यही मेरा कहना है। यह पुस्तक का उद्देश्य यह है, नग्न सत्य आपके सामने रखे, आप चलकर देखो, अनुभव करो। यह राह पर हमारा स्पष्ट उद्देश्य है, हमें नाम नहीं कमाना है, नहीं पैसा कमाना है, और यहाँ नहीं सत्य ज्ञान का व्यापार करना है। ज्ञान हमारे पास निःशुल्क मिलेगा। परमात्मा ने जो जीवन आवश्यक है वो सब कुछ निःशुल्क देकर रखा है। ऑक्सीजन, पानी, सब कुछ निःशुल्क है, इसके ऊपर कोई टैक्स भी नहीं है। परमात्मा सच्चा दातार है, सब कुछ देकर रखा है, सिर्फ आपको प्राप्त करना है, मतलब एक्सेस करना है।
तो अभी हम प्रत्यक्ष तौर पर श्वसन को संक्षिप्त में समझेंगे और श्वसन नियंत्रण की टेक्निक भी समझेंगे। आपको ज़्यादा ज्ञान इकट्ठा करने की ज़रूरत नहीं है। जैसे बीमार इंसान को डॉक्टर दवाई देता है, वो दवाई के बारे में आपको ज्ञान नहीं होता, ये दवाइयाँ आपको ठीक करती है। वही डॉक्टर बीमार पड़ता है, उसको वह बीमारी का पूरा ज्ञान है, दवाइयों का भी ज्ञान है, तो वह क्या ज्ञान से ठीक होगा या दवा लेने से ठीक होगा? निश्चित तौर पर वो दवा लेने से ठीक होगा। वैसे ही आप करें, हम जो आपको रिसर्च की प्राणायाम पद्धति एकदम सरल और आसान तरीके से पेश कर रहे हैं, बस थोड़ा ही करो, सत्य समझ कर करो और परिणाम को देखो। योग प्राणायाम यह व्यापार होने के कारण बहुत सारे योग गुरु ने क्रिया में लोगों को उलझा रखा है। अलग अलग टेक्निक निर्माण करके यह ज्ञान का व्यापार करते हैं। ध्यान रखना, जहां पर व्यापार है वहां सत्य मिल नहीं सकता। मेरा मानना है योग प्राणायाम का अंतिम उद्देश्य क्या है, यह प्रश्न अपने आप से पूछो। मैं 20 साल से यह राह पर हूं। मैं एक योगाचार्य होने के बाद भी एक घंटे से ज्यादा योग प्राणायाम कर नहीं सकता और, और इसकी जरूरत भी नहीं है। जीव सृष्टि का प्रकृति का अभ्यास करें। क्या आपने हाथी, बंदर, शेर को प्राणायाम करते देखा है? मगर सभी सभी प्राणियों के नाम से ही बहुत सारे आसन हैं, जैसे कि मत्स्यासन, मर्कटासन, भुजंगासन, कुक्कुटासन, dog breathing, tiger breathing, Gomukhasana, Mayurasana. यह सब यह सब ये जीव सहजता सहजता से कर रहे हैं, यह सहज क्रिया करते हैं। वही प्रकृति का अभ्यास करके आसन बने हैं। पतंजलि मुनि मुनि की आसन की व्याख्या है स्थिरम सुखम आसनम, मतलब जो भी आसन में आप बिना हिले डुले स्थिर बैठ सकते हो वही आसन है। इसका सीधा अर्थ है योगासन यह शरीर के लिए बने हैं। योगासन का उद्देश्य है फ्लेक्सिबिलिटी, मतलब लवचिकता शरीर में लाना। जो भी व्यक्ति एक ही आसन में डेढ़ दो घंटा बिना हिले डुले सातत्यपूर्ण बैठ सकता है, वह इंसान को आसन सिद्धि प्राप्त होती है और वह आत्मसंचलित हो जाता है। सभी ज्ञान उसके अंदर से ही आता है, वह परमात्मा के सम्मुख हो जाता है। आत्मसंचलित का अर्थ है आपको कुछ भी करना नहीं है, जो भी करेगा परमात्मा करेगा।
योगासन का उद्देश्य ही शरीर में लवचिकता लाना है। एक बार लवचिकता आती है तो तो ही आप स्थिर हो सकते हैं। शरीर में कोई दर्द नहीं होगा तो अपने आप सुख मिलेगा और आप स्थिर और सुख में बैठ सकते हो और इसके बाद ही आपको आसन सिद्धि प्राप्त हो सकती है। यह मैं नहीं कह रहा हूं, यह सर्वश्रेष्ठ ऋषि ऋषि पतंजलि मुनि कह रहे हैं। सत्य को स्वयं खोजो। यह सब व्यापार के लिए गुमराह कर रहे हैं, मगर जो भी वह कर रहे हैं बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। इसकी वजह से बीस टका काम तो अच्छा ही हो रहा है। मेरा आपको प्रश्न है, मानव को ही योग प्राणायाम की जरूरत है, अन्य जीव सृष्टि में क्यों नहीं है? यह प्रश्न का उत्तर है, यह सारे जीव सहज होकर जी रहे हैं, परमात्मा की सत्ता के ऊपर हंड्रेड परसेंट विश्वास रखते हैं, इसीलिए वह कभी भी किसी भी वस्तु का संचय नहीं करते। चींटी से लेकर हाथी तक सभी को पेट भर भोजन मिलता है। प्राणी मात्र में कोई भूखा नहीं मरता। अन्य जीव जो परमात्मा ने तय करके दिया है वही भोजन वह करते हैं और जैसा परमात्मा ने दिया है वैसा ही खाते हैं और प्रकृति के साथ रहने के कारण अपने आप उनके पंचतत्व संतुलित हो जाते हैं। शेर कभी घास नहीं खाता और गाय कभी मांसाहार नहीं करती। जो भी परमात्मा के परमात्मा के सत्ता में प्रकृति के कारण जो सुख दुख आते हैं वह स्वीकार करते हैं। गर्मी है तो गर्मी स्वीकार करते हैं, ठंडी है तो ठंडी स्वीकार करते हैं। प्रकृति की प्रकृति के हिसाब से चलते हैं। कोई प्राणी एसी नहीं लगाता, न कोई वाहन का इस्तेमाल करता है। आत्मनिर्भर होकर जीता है, किसी से कोई अपेक्षा नहीं करता। क्या आपने देखा है बूढ़ा होने के बाद उनका बच्चा उनका हाथ पकड़कर चलता है या उनके भोजन की व्यवस्था करता है? यह समझने के बाद आपको प्रश्न का उत्तर मिल जाएगा। मानव और प्राणी में एक ही फर्क है, मानव की बुद्धि ज्यादा है, वो स्वयं को ही कर्ता समझकर अपना अहंकार बढ़ा रहा है। मानव परमात्मा को मानता है मगर परमात्मा की सत्ता को मानता नहीं है। उसके लिए जो सहज जीवन को मैं के कारण उसने असहज कर दिया है। वह समझ रहा है जो भी हो रहा है वह मेरे कारण ही हो रहा है। मानव का उदाहरण देना है तो जैसे कि घर के घर के मालिक का कुत्ता बैलगाड़ी के नीचे चलता है और समझता है मेरे कारण ही यह गाड़ी चल रही है। जीवन की गाड़ी परमात्मा चला रहा है, तो भी तो भी मानव सारा बोझ अपने सर पर उठाकर जीवन रूपी गाड़ी में बैठता है। जैसे ट्रेन में बैठे हो और अपनी सूटकेस चालू ट्रेन में अपने सर पर है, यह स्थिति मानव की है। इसके कारण तनाव में है।
वह यह मानने को तैयार तैयार नहीं है, जिसका भी जन्म होता है, परमात्मा उसकी सारी व्यवस्था की हुई है। अपने दस पीढ़ियों के कल्याण करने हेतु वह मृत्यु तक पैसा कमाकर संचय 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 करता है। क्या यह ज़रूरी है? मित्रों, योग प्राणायाम का अंतिम सत्य यह है, योगासन से शरीर में लवचिकता आती है। आप यह श्वासों के साथ करते हैं, उसकी वजह से यह आप आप अपने साथ रहते हैं। लवचिकता सिर्फ़ योगासन से नहीं आती है, साथ में आपको आहार में 80 परसेंट अल्कलाइन फ़ूड लेना अनिवार्य है। यह ईश्वरीय भोजन है, इसके कारण शरीर में एसिड की मात्रा कम होकर आपका जो शरीर स्टिफ मतलब कड़क हुआ है, वह लवचिक हो जाता है। और प्राणायाम का एक ही उद्देश्य है, हमारा श्वास नाभि से चलना चाहिए। हर जीव सृष्टि के प्राणी का श्वास नाभि से ही चलता है। है असहज जीवन और तनाव के कारण हमारा श्वास सुखड़ जाता है और छाती से ही चलता है। यह श्वास को पुनर् पुनर्स्थापित करने हेतु प्राणायाम की ज़रूरत है। आगे हम आपको सहज डीप ब्रीदिंग सिखाएँगे, जिससे आपका श्वास नाभि से चलना शुरू हो जाएगा। यह क्रिया में ज़्यादा समय तक ना उलझे, अपने जीवन को सहज बनाने का प्रयास करें। यह सहजता कैसे आएगी? यह सिर्फ़ परमात्मा के सम्मुख होने से ही आती है। आत्म साधना के मार्ग पर चले, जिससे आप धीरे धीरे परमात्मा के सम्मुख होना शुरू हो जाएँगे और परमात्मा की कृपा से ही सहजता आती है। आत्म साधना आत्म साधना एक प्रयास रहित साधना है। मित्रों, यह मार्ग आत्मज्ञान का है, मुक्ति का मार्ग है। हमारा प्रयास है यह ज्ञान सभी भारतीयों तक निःशुल्क पहुँचे। यह कार्य मतलब निस्वार्थ मानव सेवा ही ईश्वर सेवा है। आप हमारा यह निरामय स्वास्थ्य के प्राकृतिक राजमार्ग पर चलकर प्रथम खुद का आत्म कल्याण करें, बाद में हमारे साथ सहयोग करें। इसीलिए हमारा निवेदन है, मैं अकेला हूँ, सभी भारतवर्ष में पहुँच नहीं सकता हूँ, इसलिए क्रांति समर्पण कम्युनिटी के सदस्य बने, जिससे आप भी घर बैठे निस्वार्थ मानव सेवा ही ईश्वर सेवा करने का सौभाग्य प्राप्त कर सकते हैं। आप समझ रहे होंगे सदस्यता मतलब फ़ीस, यह व्यापार नहीं है। आप स्वेच्छा से हमें एक रुपए से लेकर दस रुपया प्रतिदिन की सदस्यता फ़ीस फ़ीस है।
यह भी आपको अपने कमाई से नहीं देनी है। आपको आस्क पॉलिसी मतलब बोल के देख, देखो पॉलिसी। हर जगह आप जो भी खरीदारी करते हैं और हर एक दुकानदार से कम से कम एक दो तीन रुपया कम करें, जो बचा है वो घर में आकर एक डब्बे में डालो और आपके जन्मदिन कर आपके परिस्थिति के हिसाब से कम से कम तीन सौ पैंसठ रुपया साल में एक बार दो। यही हमारी सदस्य फीस है। सदस्य बनने का प्रथम फायदा है आपका आत्मकल्याण होगा। हम आपको घर बैठे आपके समय के हिसाब से आपको शरीर, प्राण, मन और आत्मा का सत्य ज्ञान आपको प्राप्त होगा। यह एक जादू की छड़ी है। यह राजमार्ग पर चलकर आप 21 दिन में आपकी सारी बीमारियां नियंत्रण में आएगी और तीन महीने में आप दवाई मुक्त हो सकते हैं। हम आपको मनी बैक गारंटी देते हैं। जो भी डोनेशन के रूप में आपने दान राशि दी है वो आपको 100 परसेंट रिफंड होगी। सिर्फ आपको 21 दिन हमारे एक निरामय स्वास्थ्य के राजमार्ग पर चलना है। यदि आपको परिणाम नहीं आते हैं तो 30 दिन के अंदर आप सिर्फ व्हाट्सअप करना है रिफंड, बिना कारण पूछे आपको आप, आपको आपके पैसे वापस मिलेंगे। तो मित्रों, विचार क्यों कर रहे हैं? एक भिखारी भी आजकल एक रुपया नहीं ले रहा है और हमारी सदस्य फीस सिर्फ एक रुपया है। तो हमारा निवेदन है, हमारे हमारे कम्युनिटी के सदस्य बन जाए। उसके लिए आप, मेरा मोबाइल नंबर है nine double two five one three one three five three और ईमेल आईडी है Kranti Samarpan at the rate of Gmail dot com. कृपया यह निस्वार्थ मानव सेवा ही ईश्वर सेवा, यह मार्ग के लिए हमारे सदस्य बने और सहयोग करें। यही सबसे बड़ा पुण्य का कार्य है। आज यहाँ तक ही। तब तक स्वस्थ रहे, मस्त रहे, खुश रहे, आत्मसाधना के मार्ग पर अग्रसर होके स्वयं का आत्मकल्याण करे, सहज हो जाइए। धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।